Hello dear friends, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. आज हम लोग कुछ ऐसे बारे में बात करेंगे जो एकदम नया है, मार्केट में नया आया हुआ है और एजुकेशन मिनिस्टर ने जैसे कहा कि वेस्ट बंगाल का, तो उसके चलते जो फाइनल सेमेस्टर स्टूडेंट्स हैं और INTERMEDIATE जो स्टूडेंट्स हैं उन सभी स्टूडेंट्स लोगों के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो बहुत सारा स्टूडेंट्स ने मुझे पूछा है कि सर 50-50 मेथड क्या है। देखिए, अभी 50-50 मेथड तो पहले हम लोग देख चुके थे कि INTERMEDIATE स्टूडेंट्स के लिए यूजीसी भी रिकमेंड किया था और अभी ये आया हुआ है कि 50-50 method for final semester students. तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये जो 50-50 method for final semester students और as well as intermediate students उन लोगों के लिए क्या है और क्या मायने रखते हैं। इससे पहले मैं स्टार्ट करना चाहूँगा फाइनल सेमेस्टर स्टूडेंट्स के लिए, बहुत वरीड हैं intermediate and both final semester students. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, फाइनल सेमेस्टर जो स्टूडेंट्स हैं, फाइनल सेमेस्टर स्टूडेंट्स के लिए मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि before I start with discussion of this 50-50 method, government ने, जो स्टेट गवर्नमेंट है वेस्ट बंगाल का, दो चीज़ खुलासा कर दिया है। एक तो है जो स्टूडेंट्स हैं as well as teachers, administrative staff और जितना सारा एजुकेशन रिलेटेड पर्सनल हैं उन लोगों का हेल्थ और safety first because of this COVID-19 pandemic. ये तो एक गया फर्स्ट पॉइंट। सेकंड जो पॉइंट आ रहा है कि अभी हम जा रहे हैं 50-50 मेथड में, तो इसमें क्या आ रहा है कि 50+50 मेथड फाइनल सेमेस्टर के लिए कैसे हो इम्प्लीमेंट होगा। तो देखिए, 50 जो पार्ट है उस 50 पार्ट के मैं बारे में मैं बात कर रहा हूँ। जो सेकेंड पार्ट है, पहला वाला पार्ट है ये कि ये एक मॉडलिटी है, लेकिन मॉडलिटी क्या है ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखिए, मॉडलिटी होता है एक फॉर्मेट, जो फॉर्मेट यूज़ किया जाता है कोई डिसीजन लिया गया है तो उसको इन्फॉर्म करने के लिए टू the others, तो इसको कहते हैं मॉडलिटी। या फिर कोई रेजोल्यूशन लिया गया है, उसको पास कर दिया गया है और उसके पास करने के बाद जो ठोस कोई डिसीजन आ जाए तो उसको जब इन्फॉर्म किया जाता है उसे ही मॉडलिटी कहते हैं। I hope all of you understand. Now अभी चलते हैं जो नेक्स्ट पार्ट है, उस पार्ट में ये मॉडलिटी के चलते क्या किया गया है कि वेस्ट बंगाल में ये सोचा जा रहा है, Universities को लिबर्टी दिया गया है वह कि आप जो 50% जो मार्क्स हैं फाइनल सेमेस्टर का, वो 50% मार्क्स आप प्रीवियस सेमेस्टर से ले सकते हैं। ये एक मॉडलिटी है, मैंने बता दिया what is modality. तो 50% मार्क्स आप मॉडलिटी से, यानी कि मॉडलिटी जो जब सीएम का परमिशन होके आ जाएगा तब तक हमको वेट करना पड़ेगा, लेकिन शायद ये हो जाए और ये हो जाने के बाद क्या होगा कि 50% जो मार्क्स हैं वो आपका प्रीवियस सेमेस्टर्स, यानी कि आपका जो सारा प्रीवियस सेमेस्टर्स हैं उन सारा प्रीवियस सेमेस्टर्स का एक एवरेज लिया जाएगा। क्योंकि बहुत सारा स्टूडेंट कह रहे हैं कि मेरा पिछला सेमेस्टर अच्छा नहीं गया, उससे पिछला अच्छा नहीं गया, या तो फिर दूसरा जो सेमेस्टर था सेकेंड सेमेस्टर ये सब अच्छा गया, ऐसे ऐसे करके तो उसको बहुत सारा क्वेश्चंस रेज किए हैं। तो इसके चलते ये डिसीजन शायद आ जाए कि जो प्रीवियस सारा सेमेस्टर्स ने आप दिए थे उन सब सारे सेमेस्टर्स को एवरेज करके उसका एक मार्क्स निकाला जाए, तो फिर ये एडजस्ट हो जाएगा। तो ये गया 50% मार्क्स ऑफ फाइनल सेमेस्टर। अभी जो रेस्ट 50% है उसको कैसे करेंगे, इसके लिए सेफ्टी मैंने पहले ही कहा था कंसर्न है। तो सेफ्टी कंसर्न के लिए क्या किया जा रहा है कि एग्ज़ाम फ्रॉम होम, ये एग्ज़ाम फ्रॉम होम के लिए दो चीज़ कहा गया है। एक तो है ऑनलाइन एग्जामिनेशन थ्रू इंटरनेट और सेकंड है होम बेस्ड। देखिए कुछ स्टूडेंट है जिसके पास इंटरनेट है और वो लोग कॉलेज यानी कि घर में बैठे अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं इंटरनेट विद the facilities. लेकिन कुछ स्टूडेंट उन लोगों के पास इंटरनेट इतना स्लो है या तो फिर रूरल एरिया में रहते हैं, उन लोगों के पास इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है। तो इंटरनेट फैसिलिटी ना होने के कारण क्या होगा कि उन लोगों को होम बेस्ड कुछ असाइनमेंट दिया जाएगा जो यूनिवर्सिटी की तरफ से ये प्रपोज्ड है, यूनिवर्सिटी की तरफ से उन लोगों का असाइनमेंट दिया जाएगा। अगर हो सके तो असाइनमेंट टाइम के अंदर एक टाइम दिया जाएगा और टाइम फ्रेम के अंदर असाइनमेंट कंप्लीट करने के बाद वो जो असाइनमेंट है या तो स्टूडेंट वो असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं यूनिवर्सिटी में, या फिर अगर उस कंटेनमेंट जोन में स्टूडेंट होते हैं तो वो कंटेनमेंट जोन से नहीं निकल पाए तो यूनिवर्सिटी कोई रिप्रेजेंटेटिव भेजेगा उसके घर पे और उससे होम असाइनमेंट जो है वो कलेक्ट करने के बाद यूनिवर्सिटी में सबमिट कर देंगे। तो government is trying to do their level best कि आप लोगों का कोई सेफ्टी हार्म ना हो। अभी आ जाते हैं ये जो 50% होम बेस्ड असाइनमेंट के बारे में बता दिया, लेकिन जो लोग इंटरनेट पे अवेलेबल हैं उन लोगों का एग्ज़ाम हो सके तो ये जो होगा ये 50% रिडक्शन सिलेबस पे होगा, क्योंकि आपका जो सिलेबस है उसको 50% घटा दिया जाएगा और बाकी जो 50% सिलेबस है ये बाकी 50% सिलेबस के ऊपर MCQ type का क्वेश्चन होगा और ये MCQ type question आपका मैक्सिमम 2 आवर्स का होगा और हाफ मार्क्स में होगा। तो ये गया जो 50 था, यानी कि 50% from previous semesters average as well as plus 50% जो है वो है आपका या तो फिर ऑनलाइन जो MCQ होने वाला है 2 आवर्स का है और 50% सिलेबस के ऊपर बेस करके होगा, और जो लोग नहीं दे पाएंगे ऑनलाइन कंटेनमेंट जोन में है उन लोगों के लिए है होम असाइनमेंट या होम बेस्ड असाइनमेंट जो भी कहिए इनको, ये या तो फिर स्टूडेंट को टाइम बाउंड है रहेगा उसको टाइम बाउंड के अंदर कंप्लीट करके सबमिट करना पड़ेगा खुद जाके, या फिर नहीं निकल पाए कंटेनमेंट जोन से तो फिर जो यूनिवर्सिटी का जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ ऑफिसर्स रहेंगे वो लोग आके इसको आपके घर से लेके जाएंगे। तो ये जो था ये सारा गया। तो आपको अभी तक समझ आ गया होगा कि 50+50 फॉर फाइनल सेमेस्टर्स क्या है। अभी कोई पूछ सकता है कि मेरा बैकलॉग है तो क्या किया जाएगा। देखिए, इसमें यूनिवर्सिटी एक प्रोविज़न दे रहा है कि अगर आपका कोई बैकलॉग पेपर हो तो उसका एवरेज अभी लेंगे, लेकिन वो एवरेज फाइनल सेमेस्टर के साथ ही, यानी कि उसका एग्ज़ाम फाइनल सेमेस्टर के साथ ही कर दिया जाएगा। और फाइनल सेमेस्टर में अगर आपका वो पेपर क्लियर हो गया तो फिर उसका जो एवरेज है उसका एवरेज ले लेंगे फिर। और अगर एवरेज क्लियर नहीं, यानी कि बैकलॉग पेपर क्लियर नहीं हुआ, फिर भी आपको एक फिर से चांस दिया जाएगा, उसको ऊपर में भी वाइवा होगा और कुछ ऐसा कुछ यूनिवर्सिटी डेवलप करेंगे और उसके ऊपर आपको कुछ प्रोजेक्ट दिया जाएगा। तो इस प्रोजेक्ट के चलते आपका जो बैकलॉग पेपर है वो बैकलॉग पेपर भी कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आप पास कर जाएंगे और फिर पूरा आपका जो मार्क्स है वो मार्क्स आपको मिल जाएगा और आप खुशी खुशी बाहर पढ़ने जा सकेंगे या फिर जॉब में ज्वाइन कर सकेंगे। अभी चले आते हैं जो बाकी पार्ट है वो है Intermediate स्टूडेंट्स। Intermediate स्टूडेंट्स के लिए देखिए क्या है, ये Intermediate स्टूडेंट्स का 50+50 मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है। तो 50% जो मार्क्स है ये 50% marks will be taken from your previous semester's average, वही वाला फार्मूला, यानी कि आप एक first semester, second semester, third semester या जितने भी सेमेस्टर में हो उसमें आपका जो है ये वाला सेमेस्टर, ऑल सेमेस्टर्स जो दे चुके हैं उसका एवरेज लिया जाएगा और एवरेज लेने के बाद आपको उसका जो मार्क्स है वो आप मार्क्स लिया जाएगा। दूसरा जो है वो है कि आपका अगर कोई बैकलॉग पेपर हो तो उसको फर्दर आपको सीट यानी कि बैठने के लिए जो चांस दिया जाएगा, और ये आपका अगर क्लियर हो गया तो उसके साथ आपका जो ग्रेडेशन है वो भी बढ़ जाएगा, फिर नया मार्कशीट आपको इशू कर दिया जाएगा करंट सेमेस्टर के लिए। अभी 50% बाकी जो है वो 50% जो है ये आप लोग जो कंटिन्यूस असेसमेंट कर रहे हैं, असाइनमेंट कर रहे हैं, या फिर टीचर्स लोग जो आपको प्रोजेक्ट्स दे रहे हैं, ये सारा आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब करने के बाद आपको जो मार्क्स मिलेगा इंटरनल इवैल्यूएशन के बाद, तो ये इंटरनल इवैल्यूएशन के जो मार्क्स हैं ये मार्क्स 50% वहाँ से लिया जाएगा और बाकी का जो मैंने कहा प्रीवियस जो सेमेस्टर्स का है उन लोगों का एवरेज करके उसको जोड़ के दोनों को दिया जाएगा। बैकलॉग हो तो भी उसको कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा एंड कैरी फॉरवर्ड हो जाने के बाद उसका जो आपका जो पार्ट है टोटल कंबाइंड हो जाएगा। यहाँ पे भी सवाल आप कर सकते हैं सर, जिन लोगों का प्रोजेक्ट है उनका क्या, जिन लोगों का प्रोजेक्ट है उन लोगों का प्रोजेक्ट होगा, वाइवा होगा, और वाइवा शायद ऑनलाइन में हो, और अगर ऑनलाइन में हो ना सके तो ये टेलीफोनिक कन्वर्सेशन में भी वाइवा ले सकते हैं। तो यही था आज का जो सारा आपका, मुझे लग रहा है कि आपको आपका जो कन्फ्यूजन था आप लोगों का वो सारा मैंने क्लियर कर पाया, क्योंकि मैंने देख रहा हूँ कि बहुत सारा यूट्यूब चैनल्स हैं जहाँ पे ये आ रहा है कि doubt clearing session 1, session 2, session 3, session 4, session 5। तो भैया इतना सारा सेशन की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ एक सेशन देख लीजिए तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर भी अगर आपके पास कोई डाउट है तो मेरे पास रिवर्ट बैक कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, एज वेल एज सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल, तो आपको नेसेसरी जो इन्फॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन जल्दी मिल जाएगा। So with this we come to an end to this session. Thank you, thank you very much. Bye bye.